राष्ट्रीय विकलांग पार्टी ने विधायक सुरेंद्र मैथानी के कार्यालय पर जोरदार प्रदर्शन किया और मुख्यमंत्री के नाम संबोधित ज्ञापन सौंपा। उसके बाद जैसे ही पार्टी के पदाधिकारियों को पता चला कि अपर मुख्य सचिव दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग हेमंत राव कानपुर में सर्किट हाउस आ रहे हैं और वहां पहुँच गए हैं और उन्हें भी ज्ञापन सौंपा गया। दिव्यांगजन हाथों में तख्ती लिए हुए थे जिसमें लिखा था कि भिक्षा नहीं, रोजगार चाहिए, जीने का अधिकार चाहिए, सरकारी नौकरियों में दिव्यांगजनों का आरक्षण कोटा पूरा करो, नौकरी, रोजगार, सामाजिक सुरक्षा की सौ फीसदी गारंटी दो, यूपी, दिल्ली, राजस्थान सबकी पेंशन एक समान। राष्ट्रीय विकलांग पार्टी दिव्यांगजनों को सरकारी नौकरियों में आरक्षण कोटा पूरा करने एवं नौकरी, रोजगार, सामाजिक सुरक्षा की सौ फीसदी गारंटी देने के लिए सामाजिक समानता कानून बनाने एवं दिव्यांग पेंशन पाँच हजार रुपए प्रतिमाह करने, सभी दिव्यांगजनों को आयुष्मान व अंत्योदय योजना का लाभ देने सहित अन्य मांगों के लिए बराबर आंदोलन कर रही है। पार्टी ने 4 सितंबर को दिव्यांगजन सशक्तिकरण निदेशालय का घेराव कर धरना प्रदर्शन की चेतावनी दी है। साथ ही पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव वीरेंद्र कुमार ने कहा कि अगर सरकार दिव्यांगजनों की मांगों को पूरा नहीं करती है, पार्टी आर पार की लड़ाई लड़ेगी और 4 सितंबर को दिव्यांगजन सशक्तिकरण निदेशालय का लखनऊ में घेराव कर धरना प्रदर्शन करेगी। वीरेंद्र कुमार ने कहा कि राष्ट्रीय विकलांग पार्टी ने दिव्यांगजनों की मांगों के समर्थन में जनप्रतिनिधियों के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन देने की पहल की है।
राष्ट्रीय महासचिव राष्ट्रीय विकलांग पार्टी आज दिव्यांगजनों के रिजर्वेशन कोटा को पूरा कराने के लिए, नौकरी रोजगार सामाजिक सुरक्षा की सौ फीसदी गारंटी के लिए, दिव्यांग पेंशन पाँच हज़ार रुपया करने के लिए, दिव्यांगजनों को आयुष्मान और अंत्योदय राशन कार्ड जारी करने के लिए और तमाम मांगों को लेकर के, दिव्यांगजनों को आवास दिलाने के लिए तमाम मांगों को लेकर के राष्ट्रीय विकलांग पार्टी ने आज पहले सुरेंद्र मैथानी विधायक गोविंद नगर और उसके बाद सर्किट हाउस में दिव्य अपर मुख्य सचिव दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग उत्तर प्रदेश शासन को हम लोगों ने ज्ञापन दिया। ज्ञापन में हम लोगों ने अनुरोध किया है कि मांगें पूरी कर दी जाएं। अगर मांगें पूरी नहीं होती है तो 4 सितंबर को दिव्यांगजन सशक्तिकरण निदेशालय इंदिरा भवन लखनऊ में राष्ट्रीय विकलांग पार्टी पूरे प्रदेश स्तर के कार्यकर्ता वहाँ धरना प्रदर्शन करेंगे, घेराव करेंगे।